नमस्कार किसान भाईयो किसान भाईयो पिछले कुछ सालों से हमारी सभी तरह की फसलों में चायवय अनाज वर्गय हो, फल वर्गय हो, सबजी वर्गय हो या तेल वर्गय हो, दलहनी, तिलहनी किसी भी तरह की फसल हो सबी फसलों में कीटों का अकर्मन काफी ज़्यादा बढ़ चुका है हम किसानों ने भी कीटों का इतना हमला पहले कभी नहीं देखा हमारी फसलों में कीटों का परकोप बढ़ जाने की वज़े से फसलों की लागत बढ़ रही है, मुनाफ़क घट रहा है, उत्पादन घट रहा है, जिस वज़े से हमें काफी नुकसान हो रहा है फसलों में अलग-अलग तरह के कीट आ रहे हैं और उन किटों के लिए हमें अलग-अलग तरह के किट नासकों का परियोग करना पड़ता है जिस वज़े से भी हमारी फसल की लागत बढ़ती है और हमारी मेनद बढ़ती है इसलिए किसान भाईयो इस समस्य से बचने के लिए हमें आज के समय में ऐसे कीट नासक को क्या हो सकता है जिसमें एक कीट नासक के परियोग से हमें अपनी फसल में हर तरह के कीट से चुटकारा मिल जाए या हर तरह के कीट से बचाओ हो जाए इसलिए किसान भाईयो आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे कीट नासक के बारे में जानकारी देंगे जिसके परियोग से आप अपनी किसी भी फसल में कीटों की रोक थाम के लिए या कीटों के उपचार के लिए परियोग कर सकते हैं यह कीट ना सक किसान भायो काफी अच्छा कीट ना सक है आधुनी कीट ना सक है जो फसल में जिद्दे से जिद्दी कीटों को भी खतम कर सकता है इसका परियोग सभी तरह की फसलों में विबिन कीटों को खतम करने के लिए कर सकते हैं इसके परियोग से सभी तरह की इल्ली यानि के सुंडी चाहे वे तना छेदक हो चोटी बेदक हो पत्ताल पेट हो या अन्य भी किसी तरह की इल्ली यानि सुंडी हो साथ में किसान भाईयो आपकी फसल में किसी भी तरह का थ्रिप्स हो, माइट हो, या होपर हो, किसी भी तरह का कीट हो, सबी से आपकी फसल को चुटकारा मिल जाएगा इस किटनासक का परियोग किसान भाईयो आप अपनी फसल में कीटों के आकरमन से पहले बचावकारी स्प्रेय के रूप में कर सकते हैं यह किसान भाईयो जब आपकी फसल में ये किट आ जाएं तो आप उन किट से चुटकारा पाने के लिए भी इस किट नासक का परियोग कर सकते हैं, दोनों ही इस्थिति में आपको बड़ा सांदा रिजल्ट मिलेगा, यह किट नासक किसान भाईयो इतना सकती साली है कि अगर इसके स्प्रे के एक घंटे बाद अगर बारिस भी आ जाती है, तो भी इस किट नासक का पूरा रिजल्ट आपको पनी फसल में मिलेगा, किसान भायो यह कीटनासक इतना सक्तिसाली होने के बावजूद भी परियोग करता और मित्र कीटों के लिए बिल्कुल सरक्सित है इसलिए इसका परियोग हम अपनी फसलों की फूल वाली अवस्था में भी कर सकते हैं मदुमक्ख्यों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है जिससे हमारी फसल का उत्पादन में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा किसान भायो अब तक आपके दिमाग में सवाल चल रहा होगा कि यह कीटनासक कौन सा है तो किसान भाइयो यह कीट नासक है Sigeneta Company का Volume Turgow यह किसान भाइयो एक Double Action वाला कीट नासक है क्योंकि इसमें दो technical होते हैं एक तो होता है क्लोरेंटेर निली प्रोल जो कि बाजार में मिलने वाली कोरजन में भी पाय जाता है दूसरा technical जो किसान भाइयो में पाया जाता है वे होता है abomectin 1.7% में किसान भाईयो यह किटनासक आपको ST form में मिलता है यानि कि यह आपको तरल गाड़े सफेद रूप में देखने के लिए मिलेगा इसकी किसान भाईयो अगर डोज की बात करें तो वैसे तो किसान भाईयो इसकी डोज हर फसल के लिए अलग है लेकिन फिर भी किसान भाईयो साम्बनेते इसकी डोज 200-200 ml पर 3-8 के बीच रहती है और बाजार में किसान भाईयो इसका 20 ml से लेके 500 ml तक का पैक मिल जाता है आप अपनी आवसक तनुसार इस कीटनासक को खरीद सकते है किसान भाईयो अगर आपने वोल्यम ट्रगो का इस्तमाल पहले किया हुआ है तो आप हमें कमेंट करके वश्य बताएं बाकी किसान भाईयो और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सस्क्राइब कर ले धन्यवाद